हाय फ्रेंड, ये लूसेंट बुक के सीरीज में सेकेंड वीडियो है, जिसमें हम लोग अध्याय फर्स्ट जीवों में जनन को पढ़ रहे हैं। तो इसमें हम लोगों का टॉपिक अब आगे का है कायिक जनन, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। कायिक जनन वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन की यदि बात करें तो पौधों के पुष्प को छोड़कर पौधों के शारीरिक भाग जैसे जड़, तना, पत्ती, कनिका इत्यादि नए पौधों के निर्माण की प्रक्रिया है कि सिंपल रूट हो गया, स्टेम हो गया, लीफ हो गया, बड हो गया, तो इनके द्वारा पौधे विकसित होते हैं, तो उसे ही हम लोग वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के नाम से, कायिक जनन के नाम से हम समझेंगे। कुछ पौधों में कायिक जनन प्राकृतिक रूप से पाया जाता है, तो कायिक जनन को भी यदि हम समझे तो दो भागों में बांटा गया है, एक प्राकृतिक में और दूसरा जो है आपका आ जाता है कृत्रिम में। तो आइए थोड़ा इस चार्ट से हम लोग इसको समझ लें कि कायिक प्रजनन की विधियां की यदि हम बात करें तो इनको दो भागों में बांटा गया है, एक प्राकृतिक वृद्धि जनन और दूसरा है कृत्रिम वृद्धि जनन। तो natural vegetative reproduction, artificial vegetative reproduction की यदि बात करें तो नेचुरल में देखिए यहाँ तीन तरह को, सॉरी चार तरह के देखने को नजर आएगा। सबसे पहला आ जाता है जड़ के द्वारा बाय रूट, तना के द्वारा बाय स्टेम, पत्तियों के द्वारा बाय लीफ, पत्र प्रकलिकाओं के द्वारा तो इसमें आ जाता है बाय बल्बिल्स। यदि हम बात करें तो सिंपल यहाँ समझना है कि ये अलग-अलग पार्ट हैं जो उदाहरण के साथ भी हम पढ़ेंगे। थोड़ा सा इसका टॉपिक लंबा हो जाता है तना के द्वारा। तना के यदि द्वारा देखें तो एक आ जाता है भूमिगत तना और दूसरा हो जाता है अर्धवायवीय तना और तीसरा आ जाता है वायवीय तना। भूमिगत तना उसको बोलेंगे जो कि क्या करते हैं कि ये भूमि के अंदर से जाते हैं, इसलिए यहाँ वर्ड किया गया है अंडरग्राउंड स्टेम, कि वैसा तना जो भूमि के अंदर से विकसित हुआ हो। भूमि के अंदर से विकसित होने वाले तना को भी यदि देखिए तो यहाँ चार भागों में बांटा गया है, एक प्रकंद द्वारा जिसे कि राइजोम के नाम से हम लोग जानेंगे, उसके बाद आ जाता है घनकंद के द्वारा, तो घनकंद में जो होते हैं कॉर्म्स आ जाते हैं, उसके बाद कंद जिसे कि हम ट्यूब के नाम से जानेंगे, उसके बाद आ जाते हैं सकलकंद, सकलकंद को जो होते हैं बल्बस के नाम से हम लोग जानेंगे, बल्ब्स हो जाते हैं, प्याज वगैरह इसमें आते हैं तो वो आ जाते हैं सल्ककंद। तो यहाँ हम समझेंगे इनको एक एक करके। और दूसरा आ जाता है आपका अर्धवायवीय तना, तो अर्धवायवीय तना को भी चार भागों में बांटा गया है, एक ऊपरी भूस्तरी जिसे कि रनर बोलेंगे, जैसे आपका ऑक्सिलिया खट्टी मीठी बूटी सब में होते हैं कि ज़मीन के ऊपर से एकदम रनर दौड़े हुए रहते हैं ये। उसके बाद आ जाता है अंतः भूस्तरी, उसके बाद फिर आ जाता है भू अस्तारिका और फिर आ जाएगा भू स्तरी। तो सबको हम एक एक करके देखेंगे। रनर आ जाते हैं, सकर्स आ जाते हैं, ऑफसेट आ जाते हैं, उसके बाद एस्टोलॉन आ जाते हैं। तो इस सभी को हम एक तरफ से पढ़ेंगे कि ये क्या-क्या होते हैं। आगे यदि देखें तो फिर यहाँ बताया गया है आपको आर्टिफिशियल। आर्टिफिशियल की यदि हम बात करें तो आर्टिफिशियल में सबसे पहला आ जाता है कटिंग, जिसे कि कर्तन लगाना बोलते हैं। उसके बाद लेयरिंग, जिसे दाब लगाना बोलेंगे। उसके बाद प्रवेंड प्रोबेंद लगाना, तो इसको हम लोग समझेंगे ये क्या होते हैं, ग्राफ्टिंग जिसको हम लोग बोलते हैं। फिर कली बांधना, बर्ड ग्राफ्टिंग के नाम से जानेंगे। फिर आ जाता है गुटी लगाना। तो ये सारे जो होते हैं एक कृत्रिम है कि जो किसानों के द्वारा प्रयोग किए जाते हैं अलग-अलग प्रजाति के पौधों को विकसित करने के लिए। और सबसे लास्ट में हम लोग पढ़ेंगे सूक्ष्म प्रवर्धन। सूक्ष्म प्रवर्धन में माइक्रो प्रोपोगेशन आ जाते हैं, जिसमें कि हम टिश्यू कल्चर वगैरह सीखेंगे। उसके बाद फिर आ जाता है शाखा बांधना, तो इनको भी हम लोग समझेंगे कि ये किस तरह से सारा वर्गीकृत किया गया है। तो मेन यदि आप स्टूडेंट हैं तो इतना का चार्ट बना के आप अपने सामने रखें और इसमें कुछ एग्जाम्पल भी ऐड कर देना। ऐसे ये बुक में दिया गया है, लेकिन जो भी नीट का प्रिपरेशन करते हैं उनको देखिएगा कि ये हर किसी का टाइप और उनके उदाहरण दोनों याद रखते हैं कि किसमें किस तरह का प्रजनन पाया जाता है। तो मैं भी ऑफलाइन क्लास में आपको कुछ उसी तरह से लिखाया हुआ हूँ, लेकिन ये सीरीज मैं चला रहा हूँ ताकि आप लोगों को बुक, हर राइटर की बुक हम यूट्यूब पे प्रोवाइड कर सके, तो इसके लिए हम बुक में बता रहे हैं। तो जो लोग पढ़ना चाहते हैं तो ऑफलाइन क्लास में भी हमसे ज्वाइन कर सकते हैं, Patna_teaching_center जो आपके नवगछिया में है, और बुक का सीरीज तो हम यूट्यूब पर लेके आपके लिए आ ही रहे हैं। सबसे पहले यदि हम देखें तो यहाँ बताया जाता है प्राकृतिक विधि प्रजनन, कि प्राकृतिक रूप से जो वर्धी प्रजनन को निम्नलिखित विधियाँ में बांटा गया है। तो सब मतलब थोड़ा सा हम माफ़ कीजिएगा यहाँ इसको छोड़ दिए हैं कि आर्थिक दृष्टि से महत्वपूर्ण पौधों के कायिक जनन के लिए किसान तथा मालियों द्वारा तरह-तरह का तकनीक विकसित किया, जिसमें आ जाता है सबसे पहला आपका प्राकृतिक वर्धी जनन, नेचुरल वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन की यदि हम बात करें तो प्राकृतिक रूप से वर्धी प्रजनन की निम्नलिखित विधियां हैं, जिसमें सबसे पहला हम लोग पढ़ेंगे जड़ों के द्वारा, तो बाय रूट। कुछ जड़ें में उपस्थानिका कलिकाओं, जिसे कि एडवांटिशियस बर्ड बोलेंगे, को उत्पन्न करने की क्षमता पाई जाती है, जो विकसित होकर नए पौधों को जन्म देती है। तो इसमें उदाहरण आपको याद रखना है जड़ के द्वारा किस किस में होता है। तो पहला आ जाता है शकरकंद, जिसे स्वीट पोटैटो के नाम से जानेंगे, परवल, डहेलिया, शीशम आदि। अब आइए आगे के टॉपिक को हम समझते हैं कि इसके उदाहरण भी हम लोग यहाँ देख लेंगे। देखिए ये आपको दिया गया है स्वीट पोटैटो। स्वीट पोटैटो में देखिए यहाँ एडवांटेशियस वर्ड नज़र आ रहा है आपको, यंग प्लांट नज़र आ रहे हैं, और ए नंबर एग्जाम्पल जो है ये स्वीट पोटैटो के हैं, जिसे कि हम लोग शकरकंद के नाम से जानते हैं। आगे यदि देखें तो आगे फिर आपका आ जाता है कि यहाँ शीशम के बारे में बताया गया है। शीशम में भी कुछ इसी तरह के तना पाया जाता है, जो कि देखिए तना से ही जड़ विकसित हो गया है, रिप्रोडक्टिव रूट, और फिर न्यू प्लांट को ये ग्रोथ करते हैं। शकरकंद के बाद यदि हम देखें तो यहाँ डहेलिया का एग्जाम्पल दिया गया है। डहेलिया में भी न्यू प्लांट है और ये न्यू रूट ट्यूब को बना रहे हैं। तो ये सभी के सभी जो होते हैं जड़ों के द्वारा वर्धी प्रजनन के टाइप हो गए। आगे आइए हम लोग पढ़ते हैं अब तना के द्वारा किसमें होता है। तो तना वाला पहले भी आपको बताया, तना का टॉपिक थोड़ा बड़ा हो जाता है, तो जड़ वाला हम सेपरेट याद रखेंगे। अब तना वाला हमारा शुरू हो रहा है।
तना में यदि देखें तो बाय स्टेम यह वर्धी प्रजनन की एक विधि है जिसमें पौधों का रूपांतरित तथा समान तना विकसित होकर नए पौधों को बनाता है। यह निम्नलिखित प्रकार के हो सकते हैं। सबसे पहले आ जाता है भूमिगत तना द्वारा। भूमिगत तना की यदि बात करें तो यहाँ बताया जाता है बाय अंडरग्राउंड स्टेम। दूसरा आ जाता है अर्धवायवीय तना द्वारा, बाय सब एरियल स्टेम के बारे में बताया जाता है। उसके बाद वायवीय, तो यहाँ बताया जाता है बाय एरियल स्टेम। तो सबसे पहले आइए हम लोग पढ़ते हैं अंडरग्राउंड स्टेम। तो सभी प्रकार के भूमिगत तना संरचनाएं कायिक प्रवर्धन में भाग ले सकते हैं। कुछ भूमिगत तना संरचनाएं निम्नलिखित हैं। अब देखिए भूमिगत तना को भी चार भागों में बांटना था। सबसे पहला प्रकंद आ जाता है, बहुत पूछा जाता है ये क्वेश्चन प्रकंद से, तो अभी से आपको यहाँ फोकस करना है। प्रकंद जो होते हैं राइजोम हो गए। उसके बाद दूसरा आ जाता है घनकंद, जिसे कि हम लोग कॉर्म्स के नाम से जानेंगे। कंद जिसे कि हम ट्यूबर्स के नाम से जानेंगे। उसके बाद आ जाता है सकल कंद, तो सकल कंद में हम लोग किसको जानेंगे, बल्ब्स के नाम से जानेंगे। आइए सबसे पहला प्रकंद की बात करते हैं। कुछ पौधों में प्रकंद पाए जाते हैं जो कि प्रतिकूल परिस्थिति में भूमि के अंदर रह जाते हैं। प्रतिकूल परिस्थिति जब उनके अनुकूल नहीं रहते हैं तो वो भूमि के अंदर रह जाते हैं और बाद में जो होते हैं वो विकसित हो जाते हैं। तो यहाँ बताया गया है अनुकूल परिस्थिति आने पर अपनी कणिकाएँ द्वारा नए पौधों का निर्माण कर लेते हैं, जैसे केला हो गया, अदरक हो गया, हल्दी हो गया, उसके बाद कमल हो गया, टाइफा हो गया, एस्पीडियम हो गए, एस्पीडिएटम हो गए। तो ये सारे एग्जाम्पल आपको याद रखना है। खासकर अदरक और हल्दी तो आपको भूलना नहीं है। अदरक और हल्दी हो गया। यहीं एक लाइन और दिया गया है कि जलकुंभी इस प्रकंद से लगभग आठ माह में पैंसठ हजार से अधिक पौधों को उत्पन्न कर सकता है। तो जलकुंभी जो होते हैं ये इकोनिया के नाम से, इकोर्निया के नाम से जाना जाता है, जो कि लगभग पैंसठ हजार स्पेसीज को ये अपना जाति को विकसित कर देते हैं। तो एक एग्जाम्पल देखिए आपके सामने अदरक का दिया गया है। अदरक का विकास किससे होता है, प्रकंद से। तो प्रकंद में देखना है इसमें क्या-क्या दिया गया है। तो इंटरनोड मतलब दो संधियां जहां जुड़ रही है उसे ही इंटरनोड के नाम से हम लोग जानेंगे। देखिए वहां न्यू प्लांट भी बड के द्वारा डेवलप होते हैं और नीचे की ओर एडवांटेजियस रूट पाए जाते हैं। अब आइए हम लोग घनकंद की बात करें तो घनकंद में बताया जाता है कॉर्म्स, यह अशाखित भूमिगत तना होता है जो भूमि के अंदर उधर दिशा में वृद्धि करता है, जिसमें पूर्व एवं पूर्व संधियां स्पष्ट दिखाई देती है। पूर्व संधियां का शल्कपत्र पाए जाते हैं जिनके कक्ष में कणिकाएं होती है जो वायवीय शाखा उत्पन्न करती है। ये नए पौधों को जन्म देती है, जैसे अरबी, जमीकंद, उसके बाद क्रोकस। तो सिंपल अरबी किसको बोला जाता है, तो अरबी जो हम लोग अजूबा जिसको बोल सकते हैं, जो कच्चू का पत्ता हम लोग खाते हैं, तो उनके लिए बताया जाता है। जमीकंद ओल को हम लोग बोलेंगे, एमॉर्फोफेलस के नाम से इसको जाना जाता है। तो सिंपल ये सारा एग्जाम्पल आपको याद रखना है। यहाँ देखिए अरबी का घनकंद दिखाया गया है, तो अरबी कुछ इस तरह से ही पाए जाते हैं बाजार में, मार्केट में आपको जो है इसको क्या बोलते हैं, कुछ कुछ कच्चू कच्चू कह के हम लोग इसको प्राप्त करते हैं।
इसमें भी इंटर नोड नोड दोनों दिख रहे हैं, एक्सिलरी बड भी नज़र आ रहे हैं और टर्मिनल बड, टर्मिनल बड से ही क्या करेंगे, न्यू मतलब न्यू प्लांट वहाँ से ये ग्रोथ करते हैं। तो ये अरबी हो गया, जिस किसका एग्जाम्पल है, तो ये घनकंद के एग्जाम्पल हो गए। घनकंद के बाद आइए हम लोग अब पढ़ेंगे किसके बारे में, तो अब हम लोगों को पढ़ना है कि कंद क्या होते हैं। कंद में हम लोग ट्यूब के बारे में बात करते हैं। यह लगभग गोलाकार होता है जो भूमिगत शाखाओं के अंतिम सिरे से फूलने से इसका विकास होता है। कि मतलब भूमिगत तना ही क्या होता है, वो फूलने लगता है, फूलने से वो मतलब अंतिम छोर जो रहता है तना का, वहाँ से ग्रोथ करेंगे। तो सबसे पहला आलू कंद के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, पोटैटो ट्यूब। ये भी क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, आलू क्या है, तो आलू तना है। यह एक भूमिगत रूपांतरित तना है जो कंद को प्रजनन के लिए उपयोग किया जाता है। आलू के कंद पर पाई जाने वाली आंख की आलू को जब आप देखिएगा तो उसमें कुछ धसे धसे पार्ट नजर आते हैं, उसी को हम लोग किस नाम से जानेंगे, तो उसे आई बर्ड के नाम से जानते हैं कि ये आँख होते हैं आलू के। आगे बताया गया है कि ये आँख पूर्व संध्या नोड को दर्शाता है और कलिकाओं से नए पौधों का विकास होता है। तो ये डायग्राम को देख के हम समझ सकते हैं कि आलू में क्या-क्या आपको नजर आ रहा है। यंग प्लांट, यंग सूट जो है ये कहाँ से डेवलप हुए हैं, तो जर्मिनेट, जर्मिनेशन आई बर्ड से जो होते हैं ये डेवलप होते हैं। और नीचे की ओर देखिए रूट है और आलू पूरा का पूरा ये क्या है, ये ट्यूबर है। तो आलू की आंख से पौधे विकसित होते हैं। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, आलू के किस भाग से पौधों का विकास होता है। आगे यदि देखें तो फिर आ जाता है सलकंद। सलकंद की बात करें तो यह एक रूपांतरित भूमिगत तना है जो कि समानित होकर चकती यानी डिश के समान हो जाता है। यह मांसल शल्कपत्र से घिरा रहता है। तना एवं शल्कपत्रों की बनी संरचना को ही बल्ब कहते हैं तथा चकती डिश से निचले भाग में जो होते हैं उपस्थानिक जड़ निकलती है। सिंपल, ऐसा सिंपल समझिए, कोई भी तना को यदि हम प्रेशर लगा के दबा दें तो दबाने पर वो बल्ब के समान संरचना ले लेता है, मोटा हो जाता है। तो उसमें आ जाता है आपका प्याज देखिए, लहसुन देखिए, उसके बाद नार्सिसस के बारे में भी बताया गया है। यहाँ देखिए एक प्याज उदाहरण है, देखने में भी लग रहा है कोई ऊपर से दबाव लगा के प्रेशर लगा के इसको बल्ब टाइप का कर दिया है। तो यही आपको देखना है कि यहाँ एक्सिलरी बर्ड हैं, उसके बाद स्टेम एडवांटिशियस रूट हो जाते हैं, फ्लेसी ली फ्लेसी लीव्स आ जाते हैं, टर्मिनल बर्ड। तो ये सारे पार्ट को आपको याद रखना है कि किस तरह जो होते हैं टर्मिनल बर्ड देखिए बीच में पाया जाता है और चारों तरफ ये फ्लेसी मतलब गद्देदार जो होते हैं मांसल रचना का निर्माण हो रहा है। तो यही आपको याद रखना है कि ये किसमें प्याज आता है, तो प्याज जो होते हैं ये सलकंद यानी बल्ब के उदाहरण हैं। तो पूछा भी जाएगा बल्ब का उदाहरण कौन सा है, तो प्याज, लहसुन, ये सब आपको याद रखना है। आगे यदि देखें तो फिर आ जाता है हम लोगों का अब तना का ही दूसरा टाइप आ जाता है। तो ये सभी के सभी तना जो होते हैं एक तना का टाइप था। अब आ जाते हैं हम लोग अर्धवायवीय तना के बारे में पढ़ेंगे। अर्धवायवीय तना के बारे में यही पढ़ना है कि भूमिगत तना की ही भांति अर्धवायवीय तना में पूर्ण संधियां पर पाई जाने वाली कणिकाएं विकसित होकर वायवीय भाग बनाती है। यदि किसी कारणवश इस तना को कोई भाग टूट जाता है तो इस पर उपस्थित कणिकाएं नए पौधों के रूप में विकसित हो जाता है, जिनको कि आगे चार भागों में हम लोगों को पढ़ना है। सबसे पहले उप ऊपरी भूस्तरी, जिसे कि हम लोग रनर के नाम से जानेंगे। उसके बाद अंतः भूस्तरी, जिसे कि हम लोग सकड़ के नाम से जानेंगे। भूस्तरिका, जिसे कि ऑफसेट के नाम से जानेंगे। भूस्तरी, जिसे कि हम लोग एस्टोलेन के नाम से जानेंगे। तो आइए इसको हम लोग देखते हैं क्या क्या है। सबसे पहला आ जाता है ऊपरी भूस्तरी रनर। रनर भी पूछा जाता है। ये रेंगने वाले रूपांतरित तने होते हैं जो भूमि के क्षैतिज दिशा ऊपर की ओर बढ़ते हैं, यानी आगे की ओर ऊपर पर बढ़ते रहते हैं। इनकी पूर्ण संधियां नोड से भूमि की ओर उपस्थानिक जड़ तथा ऊपर की ओर वायवीय तना का विकास होता है। यदि ये बीच से किसी कारणवश टूट जाते हैं तो उस टूटे हुए भाग से नए पौधों का जन्म होता है, जैसे दुब घास, उसके बाद खट्टी मीठी जिसे ऑक्सिलिस के नाम से जानते हैं, ब्रह्मी हो गया, लान घास हो गए, उसके बाद स्टेल सेंटेला। तो ये सारे आपको एग्जाम्पल याद रखना है कि जिसमें खट्टी मीठी ज़्यादातर पूछा जाता है, खट्टी मीठी, ब्रह्मी, दुब घास, ये सारा पूछा जाता है। तो आपको ये याद रखना है, ये सभी के सभी उदाहरण किसके हैं, रनर। तो यहाँ आइए एक डायग्राम भी आपको इस बुक में दिखाया गया है कि डायग्राम से भी आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होता चला जाए। देखिए डायग्राम में ये ऑक्सिलरी खट्टी मीठी बूटी है। लगभग बचपन में आप लोग यदि ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो इसको ज़रूर तोड़ के खाए होंगे कि खाने में खट्टा मीठा इसका टेस्ट लगता है। तो यही ऑक्सिलरी खट्टी मीठी बूटी बूटी होती है जो कि ऊपरी भूस्तारिका के एग्जाम्पल हैं। तो इसको श्योर याद रखना है। आगे यदि देखें तो अंतः भूस्तरी बताया गया है। इसमें मुख्य तना ऊपर की ओर तिरछा वृद्धि करता है और इसका भूमिगत भाग भूमि के क्षैतिज वृद्धि करता है। इसी भाग को पूर्ण संधियां से जड़ें तथा वायवीय कणिकाएं विकसित होती है जो नए पौधों को जन्म देता है। तो ये तिरछा थोड़ा विकसित होता है। तो इसमें आ जाते हैं पुदीना, गुलदाउदी, ये सब आपको देखना है। देखिए किस तरह से जड़ यहाँ से नीचे की ओर जो होते हैं सकड़ तिरछा डेवलप हुआ है और ऊपर की ओर एरियोलर सूट को मतलब ऊपर की ओर तना को ये बता रहा है। इस तरह से ये होते हैं, जिसमें यहाँ बताया गया है ये पुदीना का आपका प्लांट को दिखाया गया है, आपको सॉरी गुलदावदी के प्लांट को दिखाया गया। पुदीना भी ठीक इसी तरह रहते हैं, जिसको कि हम अंतः भूस्तरी के नाम से जानेंगे, जो कि गुलदावदी का ये प्लांट है। आगे चले तो आगे फिर आ जाता है भूस्तरिका। ऑफसेट की यदि बात करें, यह मुख्यतः जलीय पौधों में पाए जाते हैं। जलीय पौधों का मोटा और मांसल ऊपरी भूस्तरिका तना भूस्तरिका ऑफसेट कहलाता है। इसके शीर्ष में पत्तियों का गुच्छा उत्पन्न होता है जो तने के टूटने से उपरांत नए पौधों का निर्माण करते हैं। तो जैसे यहाँ बताया जाता है समुद्र शोक, उसके बाद वाटर हाइसिंथ और वाटर लोटस, सारे इसके जो होते हैं।
पिस्टिया आदि इनके एग्जाम्पल है। पिस्टिया आप जलकुंभी वगैरह को देखते हैं ना, वही है, तो वाटर लोटस के नाम से यहाँ बताया गया है। ये देखिए प्लांट जो है आपका जलकुंभी को दिखाया गया है। जलकुंभी में देखिए ये भू प्रसारिका के नाम से यहाँ बताया जाता है। भू परिसारिका में ये रनर हैं, रनर के ऊपर देखिए किस तरह से तैर रहे हैं। तो इसमें एक खासियत और होती है, आप एलेवेंथ में यदि टिश्यू पढ़े हैं तो वहाँ बताया गया है आपको कि टिश्यू में जो हम लोग पढ़ते हैं एरियोलर टिश्यू, एरियोलर टिश्यू तना के बीच में पाया जाता है, जिसकी वजह से जलीय पौधे पानी में तैर पाते हैं। तो इसके वजह से ये जो होते हैं हमेशा तैरते रहते हैं। तो जलीय पौधे में ये जलकुंभी आ जाता है, जिसे टेरर ऑफ बंगाल के नाम से भी जाना जाता है, बंगाल के आतंक के नाम से जाना जाता है। जो सुंदरबन डेल्टा हमारे पश्चिम बंगाल में है, तो सुंदरबन डेल्टा में अधिक मात्रा में ये पाया जाता है। अपने इधर भी यदि तालाब वगैरह में देखे, पोखर में देखे तो अधिक मात्रा में जलकुंभी मिलेगा, तो उसे आतंक बताया जाता है, टेरर ऑफ बंगाल। ये भी क्वेश्चन आप याद रखिएगा। आगे यदि देखिए तो फिर बताया जाता है भूस्तरी। भूस्तरी की यदि बात करें तो यहाँ बताया जाता है भूस्तरी ये विशेष प्रकार की भूमि के क्षैतिज यानी हॉरिजॉन्टल ऊपर की ओर वृद्धि करने वाले तने होते हैं, जिसमें गांठ पर उपस्थानिक जड़ पाए जाते हैं। इस गांठ से नए पौधों का निर्माण होता है, जैसे स्ट्रॉबेरी हो गया, उसके बाद वेली एस्नेरिया के बारे में बताया जाता है, क्लोको कोलोकेसिया। तो सारे एग्जाम्पल आपको याद रखना है। तो रनर में स्ट्रॉबेरी हो गया आपका, एक और हम लोगों की इधर चमेली का वृक्ष होता है, चमेली भी आप देखे होंगे, तो उसके भी तना कुछ इसी प्रकार से विकसित होते हैं। जब आप झाड़ी वगैरह में जाइएगा तो आपके पैर उसमें उलझ जाएंगे कि आपको गिरने का चांस छोटे बच्चों को रहता है कि मतलब दो तना के बीच वो ज्वाइंट रहते हैं, धरती से उनके जड़ जुड़े हुए रहते हैं। तो यहाँ स्ट्रॉबेरी को आपको दिखाया गया है, जिसमें रनर फैले हुए रहते हैं और जहाँ जहाँ भूमि के संपर्क में आते हैं इसके रूट डेवलप होते चले जाते हैं। वायवीय तना, वायवीय तना की यदि बात करें तो यहाँ बताया जाता है एरियल स्टेम कुछ पौधों में लैंगिक प्रजनन करने की परिस्थितियाँ नहीं होती, वैसे पौधे तने कायिक प्रजनन में भाग लेकर अपनी जाति को निरंतरता को बनाए रखते हैं, जैसे गन्ना, अमरवेल आदि में समान वायवीय एवं प्राकृतिक रूप से जनन करता है। कुछ यदि हम कैक्टस के तने के खंड को टूट कर भूमि पर गिर जाते हैं तो वो नए पौधों को जन्म दे देता है। तो आपको याद रखना है वायवीय तने में आ जाते हैं जो कि भूमि के ऊपर विकसित करते हैं, जैसे कैक्टस प्लांट आप देखे होंगे। यहाँ एग्जाम्पल में आपको गन्ना दिखाया गया है, गन्ना के जड़ भी देखिए भूमि से ऊपर विकसित हो रहे हैं। आगे केवड़ा का प्लांट को यहाँ दिखाया गया है, तो केवड़ा जो सजावटी पौधे सब लगाया जाता है उसमें इसका प्रयोग किया जाता है, पानी में ही अधिकतर पाए जाते हैं, गमले वगैरह में देख सकते हैं आप। तो ये सारे के सारे जो हैं हम लोग मतलब देखें कि तना में भूस्तरीय तना कौन था, तो जो आपका ये चार्ट है फ्लो चार्ट आप सबको याद रखना है कि फ्लो चार्ट किस तरह से विकसित हुआ है। तो ये आपको देखिए सबसे पहले आ जाता है भूमिगत तना में प्रकंद द्वारा, धनकंद द्वारा, कंद द्वारा, सकल कंद द्वारा। उसके बाद अर्धवायवीय तना की यदि हम बात करें तो अर्धवायवीय तना में आपका ऊपरी भूस्तरीय, अंतः भूस्तरीय, उसके बाद भूस्तारिका एवं भूस्तरीय आ जाते हैं। वायवीय तना में अभी हम लोग देखें कि वायवीय तना किस तरह से विकसित होते हैं। अब आइए हम लोग बात करते हैं यहाँ पर कि कृत्रिम किस प्रकार से हैं। तो कृत्रिम में यदि देखें तो आपका आ जाता है एक और बचा हुआ है पत्तियों के द्वारा, ये भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है पत्तियों के द्वारा। दो एग्जाम्पल तो एक बेगनोलिया और दूसरा ब्रायोफिलम, ये दो एग्जाम्पल आपको याद रखना है। सबसे पहला आते हैं कि कुछ पौधों में पत्तियों से भी नए पौधे बनते हैं, जैसे पत्थरचट्टा, जिसे कि ब्रायोफिलम में पत्तियों के कटे किनारे से उपस्थानिका कणिका उत्पन्न होती है। यह कणिकाएं मातृ कोशिका से अलग होकर नए पौधों को जन्म देती है, जैसे बेगनोलिया, उसके बाद ब्रायोफिलम। तो ये प्लांट को आपको याद रखना है। ऐसे तो बहुत सारा यहाँ दिया गया है, कलांचो दिया गया है आपको, एडीएंटम, उसके बाद एस्ट्रोटोकार्पस बारे में बताया गया। तो ऐसे दो मुख्यतः याद रखिए, एक आ जाता है बेगनोलिया और दूसरा ब्रायोफिलम। तो यहाँ देखिए ये ब्रायोफिलम के पत्तियों को दिखाया गया है कि किस तरह पत्ती से ही जड़ डेवलप हो जाते हैं और यहाँ से तना विकसित होते हैं। ब्रायोफिलम की पूर्ण कणिकाएँ को भी यहाँ बताया गया है। आगे आइए, ब्रायोफिलम के बाद सेकेंड आ जाता है हम लोगों का, जो कि टॉपिक है यहाँ पर पत्र कंद द्वारा। पत्रकंद की यदि बात करें तो इसे ही बल्बिल्स के नाम से जानेंगे। कुछ पौधों में कणिकाएँ समूह में उपस्थित होकर एक विशिष्ट रचना का निर्माण करते हैं, जिसे कि पत्र कणिका कहते हैं। जब ये पत्र कणिका जनक पौधे से अलग होकर भूमि पर गिर जाती है तो नए पौधों को जन्म दे देती है। उदाहरण के लिए ऑक्सिली, खट्टी मीठी बूटी हो जाता है, प्याज, उसके बाद अगेव और लिली। तो यहाँ देखिए ये प्लांट दिखाया गया है अगेव के, जिसे कि अगेव का बुलबी बुलबिल बताया गया है कि अगेव के बुलबिल की यदि हम बात करें तो इस तरह से डेवलप होते हैं। अगेव छोड़िए, आपको अनानास जरूर देखे होंगे, अनानास में भी कुछ इसी तरह से डेवलपमेंट पाए जाते हैं, सभी के सभी ऊपर की ओर ये विकसित होते हैं। सबसे लास्ट हम लोग यहाँ पढ़ेंगे जिसे कि ट्यूरियन के बारे में यदि हम बात करें तो ट्यूरियन ये मांसल कणिकाएँ होती हैं जिनका विकास जलीय पौधों में होते हैं। यह कणिकाएँ जो होते हैं कायिक प्रवर्धन में सु सुसुप्तता को, मतलब थोड़ा हिंदी यहाँ पढ़ने में मिस्टेक हो गया, इसके लिए माफ़ कीजिएगा। सुसुप्तता दोनों के लिए उपयोग होता है, जिसमें यदि हम देखें तो पोटो यहाँ बताया गया आपको पोटे मेजोएन और दूसरा आ जाता है यूट्रिकुलेरिया। तो ये दोनों नाम आपको याद रखना है। पोटे मेजो, पोटे मेजोंट, एक मिनट, पोटे मेजोंटन और उसके बाद यूट्रिकुलेरिया, ये दो एग्जाम्पल आपको याद रखना है। कृत्रिम प्रजनन आर्टिफिशियल हम नेक्स्ट वीडियो में आपको प्रोवाइड कर देंगे। तो यहाँ तक थोड़ा थोड़ा टॉपिक को आप देख के याद रख सकते हैं, सुन के याद रख सकते हैं। तो एक बुक का सीरीज हम लाने के लिए आप लोगों का, आप लोगों के लिए एक प्रयास कर रहा हूँ, जो कि आप लोग ही इसे सफल बनाइएगा। Thanks for watching this video.